आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में हमसे पूछ रहा है कि जो हमारी आर्टरीज होती हैं वो आर्टरीज डिफरेंट होती हैं वेन से, इनमें से क्या होने की वजह से, इन हैविंग व्हाट, ठीक है। तो ये सारे ऑप्शंस पढ़ने से पहले हम basic डिफरेंसेस देखते हैं। तो क्या होता है, आर्टरीज एंड वेन जो है वो दो डिफरेंट टाइप की ब्लड वेसल्स होती हैं हमारे सर्कुलर सिस्टम की, ये हमें पता है, जिनके अंदर हम अभी डिफरेंसेस देखेंगे। ये हो गई आर्टरीज, ये हो गई हमारी वेन्स, ठीक है। अब हम यहाँ पे इनका क्या देखेंगे, डिफरेंस देखते हैं। तो चलिए एक लंबी सी लाइन लगा देते हैं पहले। तो इतना हमें पता है basic कि ये सर्कुलेटरी सिस्टम की दो ब्लड वेसल्स हैं। अब ये मेनली ब्लड को through out the body circulate करती हैं, ठीक है। अब दो टाइप के ब्लड वेसल्स हैं, वो एक दूसरे से काफ़ी तरह के फंक्शंस की टर्म में डिफरेंट होती हैं। और बहुत सारे डिफरेंसेस में से एक ये भी है कि सबसे पहले हम डिफरेंस जो बताएँगे वो बताएँगे फंक्शंस के बेसिस पर। और फंक्शंस के बेसिस पर क्या डिफरेंस है कि आर्टरीज जो हैं ये इन्वॉल्व होती हैं क्या कैरी करने के लिए। आर्टरीज तो कैरी करती हैं क्या, प्योर ऑक्सीजन वाला ब्लड, जिसको मैं क्या कहती हूँ, ऑक्सीजनेटेड टर्म यूज करती हूँ, ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती हैं ये, ठीक है। और इस ब्लड के अंदर क्या होते हैं, न्यूट्रिएंट्स होते हैं, तो इसीलिए मैं इसको क्या बोलूँगी, न्यूट्रिएंट रिच ब्लड, ठीक है। अब वेन्स में जब मैं आती हूँ तो ये इन्वॉल्व होती हैं कैसा ब्लड कैरी करने के लिए, ये कैरी करती हैं प्योर ना होके इम्प्योर। अब ये ऑक्सीजनेटेड कर रही थी तो ये कौन सा करती हैं, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। अब इस ब्लड के अंदर कोई न्यूट्रिएंट्स नहीं होते हैं, ठीक है। एक डिफरेंस तो हमारा ये हुआ। इसके बाद मैं ये कह सकती हूँ कि जो हमारी आर्टरीज हैं इनके पास क्या होती हैं, एक और डिफरेंस मैं ये लिख लेती हूँ कि इनके पास तीन डिस्टिंक्ट लेयर होती हैं। ये जो हमारी आर्टरीज हैं ये कंसिस्ट करती हैं थ्री डिस्टिंक्ट लेयर्स, जो कि कैसी हैं, ये जो हमारी तीन डिस्टिंक्ट लेयर्स होती हैं ये कैसी हैं। सबसे पहले तो ये थिक होती हैं, थिकर कह सकते हैं। इसके बाद ये रिजिड होती हैं और रिजिड होने के साथ साथ मस्कुलर होती हैं बहुत ज़्यादा, तो मैं ये कह दूंगी दैट ये हाईली मस्कुलर होती हैं।
इतनी बात क्लियर है। अब मैं आती हूँ वेन्स पर। तो वेन्स कितनी कंसिस्ट करती हैं? ये भी तीन डिस्टिंक्ट लेयर कंसिस्ट करती हैं, बट ये कैसी होती हैं? थिन लेयर्स होती हैं। तीन ही लेयर्स होती हैं यहाँ भी, बट वो लेयर्स थिन होती हैं और कोलैप्स करने वाली होती हैं, मतलब ये कोलैप्सिबल होती हैं, कोलैप्स कर जाती है। ठीक है, अब मैं आती हूँ नेक्स्ट डिफरेंस पर कि जो हमारी, हमने फंक्शन के बेसिस पर देखा, हमने इनकी वॉल्स की बेसिस पर देखा, अब मैं आती हूँ इनकी पोजीशन के बेसिस पर। तो जो हमारी आर्टरी है ये बॉडी के अंदर डीप लोकेट करती है, डीपली लोकेट करती है, लेकिन जो हमारी वेन्स हैं ये पेरीफेरी पर लोकेट करती हैं। ठीक है, स्किन के क्लोज होती हैं, ये स्किन से दूर होती हैं। तो मैं यहाँ लिख सकती हूँ कि ये क्लोज टू स्किन होती हैं, ये डीप इन दी बॉडी होती है। ठीक है, अब मैं बताती हूँ कलर की। तो जो हमारी आर्टरी होती है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेती है, उसमें आरबीसीज होते हैं ज़्यादा, तो उनका कलर होता है रेड, लेकिन जो हमारी वेन्स हैं उनका कलर कैसा होता है? ब्लू। तो ये हम मेन बात लिखेंगे कि ब्लू वेन्स होती हैं एंड आर्टरीज हमारी रेड होती हैं। ठीक है, और क्या डिफरेंसेस होते हैं प्रेशर के टर्म्स में मैं डिफरेंस आपको बता सकती हूँ कि जो हमारी आर्टरीज हैं उनका प्रेशर हाई होता है और जो हमारी वेन है उनका डिफरेंस हमारा ये है कि उनके अंदर प्रेशर जो है वो लो होता है। ठीक है, मतलब कि जो हमारी आर्टरीज हैं उनका क्या कहते हैं हम कि जो ब्लड है वो पंपिंग प्रेशर की वजह से फ्लो करता है, लेकिन वेन्स में वो कैपिलरी एक्शन की वजह से फ्लो करता है। ऑक्सीजन लेवल अगर मैं देखूं तो ऑब्वियसली जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड ले जा रही हैं उनका ऑक्सीजन लेवल हाई होगा एज कंपेयर टू वो वाली जो डीऑक्सीजनेटेड ले जा रही हैं, तो वेन्स में लो होता है और आर्टरीज में ज़्यादा होता है, हाई होता है। अब कार्बन डाइऑक्साइड कंपेरेटिवली वेन्स में ज़्यादा होंगी, basic सी बात है। और यही सारे डिफरेंसेस हैं। अब अगर मैं देखती हूँ हमारे ऑप्शंस, ठीक है, ऑप्शंस देखते हैं आप। सबसे पहले ऑप्शन में बोल रहे हैं कि आर्टरीज के अंदर तीन डिस्टिंक्ट लेयर्स होती हैं जो कि पतली होती हैं और कोलैप्सिबल होती हैं, जबकि मैंने बताया कि थिन और कोलैप्सिबल लेयर तो कहाँ होती है, वेन्स के अंदर होती हैं। और वेन्स के अंदर कैसी बता रहे हैं इस ऑप्शन में, रिजिड। तो यहाँ पर बिल्कुल उल्टा बता दिया है, वेन्स वाले फीचर्स आर्टरीज में बता दिए हैं और आर्टरीज वाले वेन में, तो ये हमारा गलत है। नेक्स्ट बोल रहा है वेन के पास तीन लेयर्स होती हैं और ये वेन्स जो हैं, जो इनके पास लेयर हैं वो थिन है, कोलैप्सिबल हैं, जबकि आर्टरीज के पास जो तीन लेयर हैं वो रिजिड हैं, थिकर हैं और हाईली मस्कुलर हैं। ये बिल्कुल करेक्ट है। थर्ड बोल रहा है कि दो डिस्टिंक्ट लेयर हैं, तो ये तो यही गलत हो जाता है, थ्री लेयर्स होती हैं। फोर्थ अगर मैं देखती हूँ तो उसमें बोल रहा है कि आर्टरीज आर्टरीज के पास तीन डिस्टिंक्ट लेयर हैं जो कि थिन मस्कुलर हैं, जबकि जो हमारा वेन है उसके पास तीन डिस्टिंक्ट लेयर हैं जो रिजिड हैं, थिकर हैं और हाईली वास्कुलर है। बहुत ही गलत ऑप्शन है क्योंकि आर्टरीज के पास होती हैं और वास्कुलर नहीं, मस्कुलर होती हैं। तो इसीलिए हमारा आंसर इस क्वेश्चन के लिए कौन सा हो जाएगा? Option second will be the correct answer, क्योंकि इसके अंदर बिल्कुल करेक्टली वॉल डिफरेंसेस आर्टरीज और वेन के बताए हुए हैं।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।